नमस्कार, hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, H P L T TET, L T commission और PGT Hindi commission, इसके लिए हम ये प्रश्न सीरीज़ शुरू कर रहे हैं और इसमें हमने इससे पहले दो अपने लेक्चर्स रख दिए थे जिसमें हमने लगभग अपने 35 से ज़्यादा क्वेश्चन जो है डिस्कस उसमें किए थे। तो अगर आपने अभी तक उन प्रश्नों को नहीं देखा है तो जो हमारी LT Commission और जो लैंग्वेज टीचर के नाम से हमारी जो प्लेलिस्ट बनी है उसको आप देख सकते हैं। वहाँ पर हमने अभी से पहले की जितनी भी वीडियोस इसमें रही हैं, चाहे वो LT Commission से रिलेटेड हो या फिर आप वहाँ पर जो पी वाई क्यूज़ सीरीज़ रही हो या कुछ और रही हो, उन सबको रखा है। तो अभी हमने एक नई सीरीज़ जो ये चलाई है, देखिए L T TET, L T commission और पीजीटी हिंदी के विद्यार्थियों के लिए, जिसमें आपको हर तरह के प्रश्न मिलेंगे। अभी हमने इससे पहले सिर्फ दो ही इसमें रखे थे, तो आज हम इसका थर्ड पार्ट जो है वो लेकर के आपके बीच में पहुंचे हैं। I hope कि आप सब लोगों को हमारा ये प्रयास अच्छा लगता है। तो अगर आपको ये प्रयास अच्छा लग रहा है या फिर आपको इनसे हेल्प हो रही है इन प्रश्नों से, तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी साथ में कर लीजिए, क्योंकि आपको इस तरीके की जो बेहतरीन नॉलेज या बेहतरीन जो क्वेश्चन है वो आपको यहाँ पर लगातार मिलते रहेंगे। और अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फिर हम आपको यूँ ही मिलेंगे, आपको कभी कभार स्क्रॉल करते हुए तुक्के से। तो चलिए दोस्तों, अब बिना देर किए आज के इस लेक्चर को हम स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि हमारा आज का जो पहला प्रश्न है वो क्या है। तो यहाँ पर जो पहला प्रश्न है देखिए, इसमें लिखा गया है आभ्यंतर प्रयत्न के आधार पर व्यंजनों के कितने भेद होते हैं। पहली चीज़ तो याद रख लेना, प्रयत्न के आधार पर जो आपके दो प्रकार से हम इनको विभाजित करते हैं, आभ्यंतर और बाह्य। तो आभ्यंतर प्रयत्न के आधार पर जो व्यंजनों के भेद हैं वो यहाँ पर बताए गए हैं चार, लेकिन कुछ एक पुस्तकों में आपको ये ज़्यादा भी रहेंगे। किस प्रकार से ज़्यादा है वो यहाँ पर लिखा हुआ है। देखिए, पहले पहले इसमें स्पर्श व्यंजन आता है। जिन वर्णों के उच्चारण में जीभ का निचला या ओंठ या निचला ओंठ उच्चारण स्थान का स्पर्श करके वायु को रोकता है, जैसे क से लेकर के म तक हमारे स्पर्श व्यंजन हो जाते हैं। अंतस्थ व्यंजन स्वर और व्यंजन के मध्यवर्ती वर्णों को अंतस्थ व्यंजन कहा जाता है। इनके उच्चारण के समय मुख्य द्वार आधा खुला रहता है, इन्हें अर्धस्वर भी कहा जाता है। जैसे कि अंतस्थ व्यंजन हम सब लोग जानते हैं, य, र, ल, व, ये हमारे अंतस्थ व्यंजन है, जबकि इसमें य और व जो हैं ये अर्धस्वर की श्रेणी में भी आते हैं। तो इस तरीके से पहले के जो दो हैं देखिए, ये हो जाएंगे आपके स्पर्श व्यंजन और अंतस्थ व्यंजन, जो आभ्यंतर प्रयत्न के आधार पर पहले दो भेद हैं। इसके अलावा इसके दो कुछ दो अन्य भेद हैं, उनको जानने से पहले एक बार फिर से मैं कह दूं कि अगर आपका कोई भी सजेशन वगैरह यहाँ पर है हमारे इस लेक्चर के रिगार्डिंग, तो आप वो भी दे सकते हैं। यहाँ पर देखिए, ऊष्म या संघर्षी, जिन वर्णों के उच्चारण में विशेष रूप से श्वास का घर्षण होता है, जैसे श, श, स, ह। और चौथा जो था ये है अन्य पार्श्विक जो रहते हैं, सॉरी अन्य जो है उसमें सबसे पहले पार्श्विक है देखिए, फिर लुंठित है, फिर इस लुंठित को ही हम प्रकंपित भी कहते हैं। अनुनासिक में प्रत्येक वर्ग का पंचम वर्ण आता है और जो आपका अर्धस्वर है य और व, तो ये रहेंगे अन्य में। तो कुछ अलग इनको अलग भी कर सकते हैं, तो इनकी संख्या थोड़ी सी ज़्यादा भी हो सकती है।
अगला प्रश्न है हमारा, ए, ए की संधि का सही रूप क्या है? तो यहाँ पर है देखिए जो हमारा ए और ए है, दो ये रहते हैं, तो इसमें से हो जाएगा ये सबको मिला के क्या बनता है हमारा ए बनता है, चाहे वो आ के साथ ई मिलाए, चाहे छोटी आ हो या अ हो या उसके साथ छोटी ई हो, ऐसे करके आप देखेंगे जैसे गज के साथ यहाँ पर इंद्र लिखा है, देखिए गज इंद्र, सुर में अ है और आगे ई है तो इससे भी आपका ए बन रहा है। रमा में आ प्लस ई है तो वो भी आपका ए बन रहा है, रमेश। ठीक है, तो इस तरीके से आप यहाँ पर याद रखेंगे कि ए आपका कैसे बनता है। नेक्स्ट आता है बेगम, कैंची, तमाशा, तोप, बारूद किस भाषा के शब्द हैं? आपके ऑप्शन है यहाँ पर अरबी, फारसी, तुर्की और पुर्तगाली। तो ये जो शब्द हैं देखिए सारे के सारे ये हैं तुर्की भाषा के। तो शब्दों से रिलेटेड प्रश्न जरूर पूछा जाता है देखना एग्जाम में, चाहे एल टी टेट हो, lt commission हो या फिर पीजीटी, यूजी, यूजीसी नेट ही क्यों ना हो, हर जगह आपको इन शब्दों की पहचान आती ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, जिन शब्दों के अंत में आब या ब लगता है वे पुल्लिंग होते हैं, लेकिन इसके अपवाद कौन-कौन से हैं? तो यहाँ पर ख्वाब है, तलब है, जनाब, नसीब, इन सब के में देखिए लास्ट में ब आ रहा है, लेकिन जो तलब है ये क्या है? ये स्त्रीलिंग शब्द है, बाकी आपके पुल्लिंग शब्द थे। तो पुल्लिंग और स्त्रीलिंग की जानकारी भी बहुत बेसिक बेसिक चीज़ें हैं, यहाँ से प्रश्न बनता है देखना। समास ज्ञान के आधार पर भिन्न शब्द की आपने पहचान करनी है। आप सब लोगों को समास भी बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है देखना। कानाफूसी है, हरफन मौला है, लोकप्रिय और रसभरी। तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा देखिए इसका वो होगा रसभरी। तो कैसे ये अलग है देखिए, कानाफूसी में जैसे हम इसको क्या करेंगे, विग्रह करेंगे, क्योंकि समास में जो है सबसे ज़रूरी चीज़ होती है विग्रह करना, और विग्रह करने के पश्चात जो आपके सामने विभक्ति चिन्ह रहते हैं उन्हीं के आधार पर आते हैं। अब कानाफूसी में लगे कानों में फुसफुसाना, हर क्षेत्र में प्रवीण, लोगों में प्रिय। देखिए सबको अगर हम विभाजित कर रहे हैं तो क्या आ रहा है, मैं आ रहा है, लेकिन रस भरी जो है वो थोड़ा सा इसमें अलग है, तो इसलिए रस भरी अलग हो जाएगा। और इसमें क्या समास है ये भी आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। अगला प्रश्न है, संयुक्त वाक्य की पहचान कीजिए, या क्या है इसकी पहचान। जहां वाक्य में दो या दो से अधिक खंड वाक्य स्वतंत्र रूप से योजक के द्वारा मिले हों, जहां वाक्य में एक कर्ता, उद्देश्य और एक विशेष्य हो, जहां वाक्य रचना एक से अधिक सरल वाक्यों से हुई हो व जिसमें एक प्रधान वाक्य एवं अन्य आश्रित उपवाक्य हों, जहां वाक्य में एक बात का होना दूसरी बात पर निर्भर हो। तो यहाँ पर देखिए जो आपका संयुक्त वाक्य होता है, जहाँ वाक्य में दो या दो से अधिक खंड वाक्य स्वतंत्र रूप से योजक द्वारा जुड़े हों। योजक होता है जैसे आपका और, या, अथवा वगैरह वगैरह कुछ इस तरीके की। हम घर जाएंगे और, यहाँ पर देखिए पहला वाक्य अपने आप में पूर्ण था, हम घर जाएंगे और अपने पुराने दोस्तों के साथ मिलेंगे, तो दोनों ही वाक्य यहाँ पर क्या हैं, स्वतंत्र हैं। यहाँ पर लिखा है देखिए, जहाँ दो या दो से अधिक खंड वाक्य स्वतंत्र रूप से योजक के द्वारा मिले हों संयुक्त वाक्य, जहां वाक्य में एक कर्ता, उद्देश्य और एक विशेष्य हो वो क्या हो जाता है, हमारा सरल वाक्य हो जाता है। जहां वाक्य में एक कर्ता के साथ साथ यहाँ देखिए रचना बोल रहा है कि एक से अधिक सरल वाक्यों से हुई हो जिसमें एक प्रधान वाक्य और अन्य आश्रित हो तो वो मिश्र वाक्य हो जाता है। जैसे उस उसने मुझसे कहा, लेकिन अब ये कंप्लीट नहीं हो पाया। देखिए उसने मुझसे कहा कि, ये इस तरीके के कि, फिर वगैरह इत्यादि शब्दों से मिलकर बनते हैं। जहाँ वाक्य में एक बात का होना दूसरी बात पर निर्भर हो वो होता है हमारा संकेतवाचक वाक्य। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है देखना कि ए, बी और सी जो विकल्प हैं ये है रचना की दृष्टि से वाक्य के तीन भेद, जबकि यहाँ पर जो हमारा डी विकल्प है देखिए ये है अर्थ के आधार पर। तो अर्थ के आधार पर वाक्य के कितने भेद होते हैं ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। हमारा आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिसका कोई आसरा ना हो वाक्य के लिए एक शब्द कौन सा है। तो देखिए इसके लिए यहाँ पर बहुत सारे शब्द रखे गए हैं, चार शब्द हैं। तो यहाँ पर आपको बिल्कुल सही आंसर बताना था, तो सही आंसर हो जाएगा इसका निराश्रित। बहुत सारे लोग जो है इसका आंसर बेसहारा कर लेते हैं, तो बेसहारा का मतलब होता है जिसका कोई सहारा ना हो। निसार का मतलब था बलि या न्यौछावर, जबकि निस्तार का अर्थ होता है तैर कर पार होना। तो इस तरीके से आप यहाँ पर अनेक शब्दों के लिए एक शब्दों को भी जरूर देखिए, किसी भी एग्जाम में ये प्रश्न पूछे जाते हैं। अगला प्रश्न है, व्याकरण शास्त्र का जो विद्वान होता है उसके लिए कोई एक शब्द जो रहता है उसको हम क्या कहते हैं। तो यहाँ पर पाणिनि है, वैयाकरण है, व्याकरण है या फिर आपका व्याकरणी है। तो इसके लिए जो इंपॉर्टेंट जो शब्द है देखिए वैयाकरण, तो ये हमें ध्यान रख लेना है। जिस तरीके से साहित्य का रचनाकार एक लेखक होता है उसी तरीके से व्याकरण के जो विद्वान को हम क्या कहते हैं, वैयाकरण कहते हैं। ये चीज़ याद रखने लायक है। अगला प्रश्न है, छंद शास्त्र में गुरु का अर्थ क्या होता है। देखिए लघु और गुरु हम देखते हैं कि छंदशास्त्र में ये गणना के लिए होता है प्रयुक्त। तो गुरु से हम क्या समझते हैं, इसका अर्थ होता है देखिए द्विमात्रिक चिन्ह जो दो मात्राओं के लिए लगता है, जिन्हें हम ये एस टाइप का कोई शब्द बनता है। देखिए यहाँ पर इमेज में रखा गया है तो आप इसको इस तरीके से देख सकते हैं। इसको हम दो गिनती करते हैं इसकी, और जो हमारा खड़ी पाई रहते हैं इसकी गिनती हम एक मात्रा के आधार पर करते हैं। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है छंदशास्त्र में। I hope कि आप सब लोग इसके बारे में जानते होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका पारिभाषिक शब्द से रखा गया। देखिए एफिलिएशन का अभिप्राय क्या है। तो एफिलिएशन इस तरीके के जो शब्द हैं ये बार बार आते रहते हैं एग्जाम में। तो यहाँ पर इसका जो बिल्कुल एग्जैक्ट मीनिंग होगा देखिए वो होगा संबद्धता। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है देखना ये वाला। और जितने भी यहाँ पर चारों ये शब्द रखे गए हैं इनको भी आप एक बार ज़रूर देखिए। रिकमेंडेशन संस्तुति होता है, सैंक्शन मतलब मंजूरी, और प्रक्षेपण मीन प्रोजेक्शन, और एफिलिएशन आपका संबद्धता ही हो जाएगा। तो इस तरीके से आप इन पारिभाषिक शब्दों को भी एक बार ज़रूर देखिए। अगला प्रश्न है यहाँ पर संयुक्त व्यंजन की पहचान कीजिए। तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा जो है वो संयुक्त व्यंजन है। तो यहाँ पर बिल्कुल आसान सा ये प्रश्न है, और अगर आपको लगता है कि कुछ एक क्वेश्चन गलत हुए हैं तो आप मुझे बता सकते हैं। तो यहाँ पर व्यय हो जाएगा हमारा संयुक्त व्यंजन। तो देखिए व्यय संयुक्त व्यंजन क्यों है, वह अलग है यह अलग है, लेकिन औ जो है आपका आ और ओ को मिला के बना ये संयुक्त स्वर हो जाएगा।
क और क दोनों लगे हैं, देखिए ये द्वित्व द्वित्व है, डबल है मतलब, तो द्वित्व व्यंजन हो जाएंगे। आ और ओ जो है विजातीय स्वर है। विजातीय स्वर में मतलब हम क्या समझते हैं, देखिए आ और अ होता तो वो सजातीय हो जाते हैं, अगर ई ई होता वो भी सजातीय हैं, लेकिन आ के साथ ओ था तो ये विजातीय हो जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए कौन सा शब्द जो है फ्रेंच भाषा का नहीं है। तो यहाँ पर जितने भी शब्द हैं देखिए इनमें से जो आपका रिक्शा शब्द है ये फ्रेंच भाषा का नहीं था, बल्कि यह जापानी शब्द है। अगला प्रश्न आता है, वियोग श्रृंगार के प्रकार कितने होते हैं। तो यहाँ पर आपको ध्यान रख लेना है कि श्रृंगार की वर्तनी इसमें गलत हुई है, क्योंकि ये फॉन्ट जो है हमारे फ़ोन में भी नहीं आ रहा था ढंग से, तो आपको श्रृंगार बिल्कुल सही लिखना है और ये हमने दूसरे वीडियो में बताया हुआ है। तो वियोग श्रृंगार के तीन भेद होते हैं, देखना। यहाँ पर सबसे पहले आता है आपका पूर्वानुराग। पूर्वानुराग होता है संयोग होने के पूर्व जो अनुराग या प्रेम होता है वही पूर्वानुराग। मान संयोग के बाद रूठने से जो वियोग होता है, एंड लास्ट में आता है आपका जो प्रवास आता है। ठीक है, संयोग के पश्चात देशांतर से जो वियोग होता है वह है प्रवास, तो इसको आपने प्रवास लिख लेना। इसके अंतर्गत विरह की दस दशाएं मानी जाती हैं: अभिलाषा, चिंता, स्मरण, गुणकथन, उद्वेग, प्रलाप, उन्माद, व्याधि, जड़ता और मरण। और इस तरीके से आप देखते हैं कि यहाँ पर जो पूर्वानुराग, मान और जो प्रवास है, ये तीन चीज़ें हैं जो हमारे वियोग श्रृंगार के भेद हैं। यहाँ से भी प्रश्न पूछा जाता है। लास्ट टाइम LT TET में पूछा गया था, देखना वियोग की कितनी दशाएं रहती हैं, तो दस दशाएं रहती हैं। अभिलाषा मतलब हमें इच्छा, चिंत, उसके बाद चिंता होती है, फिर स्मरण होता है, फिर एक दूसरे के गुण कथन कहते हैं, उद्वेग करते हैं, प्रलाप होता है, उन्माद होता है, व्याधि, रोग वगैरह लग जाते हैं और लास्ट में ऐसे ही मृत्यु हो जाती है। ठीक है, यहाँ पर लिखा है काव्यशास्त्र में प्रतिभा, व्युत्पत्ति व अभ्यास क्या है। तो आसान सा प्रश्न है देखना, ये ये होते हैं हमारे काव्य हेतु। और काव्य हेतु से हम क्या समझते हैं, सीधा सा मतलब है कारण, कि ऐसे कौन से कारण हैं जिनकी वजह से साहित्य की रचना होती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है देखना, काव्य हेतु, काव्य लक्षण और काव्य प्रयोजन। इस संदर्भ में अलग अलग जो भारतीय काव्यशास्त्री आचार्य रहे हैं उन्होंने अपने मत रखे हैं। हिंदी के आचार्यों ने अलग से मत रखे और बाद के जो आपके थे उनके अलग अलग मत हैं। तो ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक एक हो सकता है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। कविता कवि विशेष की भावनाओं का चित्रण है, यह कथन किसका है? तो देखिए जितने भी हमारे छायावादी लेखक रहे हैं ना, इन्होंने कविता के बारे में जरूर कहा है। ठीक है, तो ये कथन था महादेवी वर्मा का। इसके अलावा जयशंकर प्रसाद ने क्या बोला था, ये कहता है कि काव्य क्या है, आत्मा की संकल्पनात्मक अनुभूति है जिसका संबंध विश्लेषण या विज्ञान से नहीं है। बहुत बार पूछी गई है, देखना ये सारी ही पंक्तियां जो यहाँ पर रखी गई हैं। अगला कथन है यहाँ पर देखिए सुमित्रा नंदन पंत से, और कविता परिपूर्ण क्षणों की वाणी है, यह किसका कथन है? तो ये था सुमित्रा नंदन पंत का। ये बहुत बार पूछा जाता है कि कविता परिपूर्ण क्षणों की वाणी है। इसके अलावा सूर्यकांत त्रिपाठी निराला ने कहा था कविता परिवेश की पुकार है। इंपॉर्टेंट है ये लाइनें देखना, इनको याद रख लीजिए आप। नेक्स्ट आता है यहाँ पर तेरा मेरा मनुआ कैसे एक होई रे, पंक्ति किसकी है? बहुत ही इंपॉर्टेंट पंक्ति है ये, बहुत ही प्रसिद्ध पंक्ति है और इसको आपने पूरा भी करना है साथ में कि ये आगे क्या है। तो ये है कबीरदास की पंक्तियाँ, तेरा मेरा मनुआ कैसे एक होई रे। इस पंक्ति में इन्होंने व्यवहारिकता की बात की है, देखना। अब आई थिंक आप सब लोग समझ गए होंगे कि ये पूरी पंक्ति क्या है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम यहाँ पर। ज्ञात के क्षेत्र में जिसे हम अद्वैतवाद कहते हैं, काव्य के क्षेत्र में वही रहस्यवाद है, यह कथन किसने रखा था? तो यहाँ पर देखिए कथन से रिलेटेड प्रश्न जो आपका भक्तिकाल वाले पोर्शन से ये रखा गया था, ये जो कथन है आचार्य रामचंद्र शुक्ल का। तो रहस्यवाद के बारे में अलग अलग जो यहाँ पर रचनाकार रहे हैं उनके कथन रखे हैं। तो यहाँ पर कण कण में परमात्मा के होने का आभास रहस्यवाद है, ये इसकी सामान्य परिभाषा है। अपनी सीमा को असीम तत्वों में खोजना रहस्यवाद, महादेवी वर्मा ने कहा। प्रकृति में सूक्ष्म सत्ता का दर्शन ही रहस्यवाद है, मुकुटधर पांडे ने कहा। ठीक है, तो ये भी आप यहाँ पर इनसे याद रखिए। हमारा अगला प्रश्न है, किस संप्रदाय के आचार्य राम भक्ति में विशेष स्थान रखते हैं? तो ये जो आचार्य हैं, ये आपका कौन से संप्रदाय के राम भक्ति में विश्वास रखते थे? तो यहाँ पर है श्री संप्रदाय के जो आपके आचार्य रहे हैं। तो नेक्स्ट है यहाँ पर देखिए श्री संप्रदाय का जो सिद्धांत था वो था विशिष्टाद्वैतवाद। अगर हम बात करें विशिष्टाद्वैतवाद में तो रामानुजाचार्य जो है वो इसके प्रवर्तक थे। उन्होंने क्या बोला कि अंतिम सत्ता को एक ही माना और इसके भीतर द्वैत की स्थापना होती है, इसीलिए इसे हम विशिष्टाद्वैतवाद कहते हैं। बाकी यहाँ पर जो श्री संप्रदाय के पूर्ववर्ती आचार्य हैं उनको रखा गया है रंगनाथ मुनि जिसे रघुनाथ आचार्य कहते हैं, पुंडरीकाक्ष है, राम मिश्र है और यमुनाचार्य हैं। ठीक है, तो इनका क्रम भी कई बार पूछा जाता है, ये भी ध्यान रखने लायक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर, आनंद भाष्य किसकी रचना है? तो इनमें से जो आनंद भाष्य नामक रचना रही है देखिए ये थी स्वामी रामानंद जी की, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिन्होंने उत्तरी भारत में भक्ति को लाया था। इसके अलावा अन्यों की जो रचनाएं रही देखिए यमुनाचार्य ने तीन रचनाएं लिखी थी, सिद्धित्रय, आगम प्रामाण्य और गीतार्थ संग्रह। जबकि रंगनाथ मुनि ने जो आलवार संत के पदों को इसने क्या रखा था, नलियार दिव्य प्रबंधनम शीर्षक के अंतर्गत रखा था। नामदेव की है अभंग और राम रामानंद की पंक्ति ये रचनाएं तो अक्सर पूछी ही जाती रहती हैं। श्री राम अर्चन पद्धति इंपॉर्टेंट है, राम रक्षा स्तोत्र है, है ना, तो इनको भी हमें एक बार जरूर देखना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर, हजारी प्रसाद द्विवेदी ने रामानंद के बारह शिष्यों में किसे स्थान नहीं दिया है? तो यहाँ पर हम सब लोग जानते हैं कि इन्होंने जो आपके नरहरानंद थे इन्हों इनको इन्होंने स्थान नहीं दिया था। इसके अलावा आप देखते हैं कि जो पद्मावती रही एंड एक नाम इसमें और आता है परमानंद, उसको भी इन्होंने स्थान जो है वो नहीं दिया था, परमानंद को इन्होंने स्थान दिया है इसमें, देखना ये चीज़ ध्यान रख लेनी है। शुक्ल के अनुसार सूफी कवियों का जो सही क्रम है ये क्या है? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने थोड़ा सा अलग रखा था इसको कि जो सूफी प्रेमाख्यानक कवि रहे हैं उनकी जो कृतियां हैं इनको इन्होंने थोड़ा अलग से पूछा है। तो यहाँ पर इसका जो सही आंसर हो जाएगा देखिए ये हो जाएगा मृगावती। मधुमालती को ये पद्मावत से पहले की मानती हैं क्योंकि पद्मावत में स्वयं जायसी ने स्वीकार किया है कि मधुमालती की रचना उससे पहले हुई थी, इसलिए ये क्रम जो है वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मलिक मोहम्मद जायसी के गुरु का नाम क्या था?
तो जायसी का सामान्य परिचय, न सिर्फ जायसी का बल्कि जितने भी समस्त भक्तिकालीन प्रमुख लेखक रहे उनका परिचय जरूर पूछा जाता है। तो इनके गुरु का जो नाम था वो था शेख मोहिदी। पुरुषोत्तम दास अगर हम बात करें तो ये थे मलूक दास के गुरु। इन्होंने अपनी रचना सुख सागर में ये बताया था कि इनके गुरु हैं पुरुषोत्तम दास। जबकि शेख तकी कबीर दास के गुरु मानते थे मुसलमान, इन्होंने बोला कि इनके शेख तकी रहे हैं गुरु, जबकि इनके गुरु रामानंद ही माने जाते हैं। शेख मान उल्लाह ये उस्मान के भाई थे, उस्मान वही जिन्होंने चित्रावली की रचना की थी, ये भी इंपॉर्टेंट हो सकता है पूछा जाए। अगला प्रश्न आता है, आल्हा और उदल वीर सरदारों की वीरता का वर्णन जो है वो किस रचना में मिलता है? तो यहाँ पर आपको जो रासो साहित्य की रचनाएं हैं उसी में है परमाल रासो, इसे आलाखंड के नाम से भी जाना जाता है और ये जगनिक की रचना रही है। तो यहाँ पर देख लेते हैं बीसलदेव रासो में कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। इसमें मालवा की जो भोज परमार की पुत्री राजमती है उससे सांभर के जो बीसलदेव का विवाह होता है वो पहली चीज़ है। दूसरा, इसमें बीसलदेव का राजमती से रूठ कर उड़ीसा की ओर प्रस्थान करना बताया गया है। एंड और चीज़ें भी हैं, उनको आप वीडियो को पॉज करके देख लेना। पृथ्वीराज रासो में देखिए, इस रचना में पृथ्वीराज चौहान के शौर्य और वीरता के अलावा संयोगिता के साथ उनकी प्रेम कहानी और साथ ही साथ रणमल छंद में वीर गीत परंपरा की इस रचना में ये क्या कह रहे हैं कि ईडर के राठौर राजा रणमल की पाटन के सूबेदार जफर खां पर विजय का चित्रण किया गया है। तो ये भी आप यहाँ पर साथ साथ में ध्यान रख लीजिए कि कौन से रासो साहित्य में क्या क्या चीज़ें वर्णित हैं। अगला प्रश्न है, कलयुग के अत्याचारों के खिलाफ राम से फरियाद तुलसीदास ने अपनी किस रचना में की है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा, देखिए ये आपको याद रख लेना कि राम से वो क्या कर रहे हैं, अनुनय विनय कर रहे हैं, तो इसलिए विनय पत्रिका इसका सही आंसर हो जाएगा। हनुमान बाहुक में क्या था, उत्तराखंड और जो आपका हनुमान बाहुक और कविता वली है, इसमें उत्तराखंड और काशी की जो महामारी रही वो रहा। एंड बरवे रामायण में बरवे नायिका भेद से प्रभावित थी। विनय पत्रिका में तो खैर क्वेश्चन ही आ जाएगा। और रामचरितमानस जो है स्वांत सुखाय के लिए इन्होंने लिखा था और बाजू की पीड़ा के लिए हनुमान बाहुक जो आखिरी भाग है कवितावली का, इसको भी आप याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, केशवदास की संज्ञा कौन सी इसमें से है जो केशवदास के लिए संज्ञा दी गई थी देखना, तो ये है कठिन काव्य का प्रेत। जबकि कलिकाल का वाल्मीकि तुलसीदास को कहा जाता है। एंड कठिन गद्य का प्रेत जो है ये अज्ञेय को कहा जाता है और कवियों का जो कवि है ये शमशेर बहादुर सिंह को कहा जाता है। तो ये इनकी सामान्य सी चीज़ें हैं, इनके बारे में याद रखना जाना चाहिए। और जो केशवदास हैं देखना, उनकी रामचंद्रिका को लेकर के भी बहुत सारे कथन हैं, वो भी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं एग्जाम के लिए। बूझत श्याम कौन तू गोरी, काकी है बेटी, खेलत रहत अपनी पोरी। कुछ इस तरीके से ये पंक्तियाँ देखना, ये सूरदास की जो सूरसागर नामक रचना रही है उससे ली गई है। इंपॉर्टेंट है ये वाली पंक्ति, इसको भी याद रख लीजिए। तुलसीदास का सारा काव्य समन्वय की विराट चेष्टा है। सामान्य परिचय से रिलेटेड मैंने पहले भी कहा था कि प्रश्न जो है जरूर पूछे जा सकते हैं। तो यहाँ पर ये जो कथन है ये है हजारी प्रसाद द्विवेदी, और इन्होंने साथ में ये भी कहा था कि भारतवर्ष का लोकनायक केवल वही हो सकता है जो समन्वय का अपार धैर्य लेकर आया हो। बात अगर हम शुक्ल की करते हैं, देखिए इसने बोला कि यह एक कवि ही हिंदी को प्रौढ़ साहित्यिक भाषा सिद्ध करने के लिए काफ़ी है। रामविलास शर्मा इसे जातीय कवि कहते हैं और बुद्धदेव के बाद सबसे बड़ा लोकनायक किसने कहा, जॉर्ज ग्रियर्सन ने कहा था इसके बारे में। तो ये भी इंपॉर्टेंट है देखना।
हमारा आज का अगला जो प्रश्न है देखिए, सगुण और निर्गुण के दार्शनिक विवाद की विशद चर्चा नंददास की किस रचना में हुई है? तो यहाँ पर आपको ध्यान रख लेना है कि जहाँ पर भी आपकी सगुण और निर्गुण के वाद विवाद की बात होगी, गोपी उद्धव के संवाद की बात होगी, तो समझ लीजिए भ्रमर गीत। रास पंचाध्यायी में रासलीला है, विरह मंजरी में ब्रजवासी एक रहे हैं जो कृष्ण के वियोग में थे, उनका विरह वर्णन है। श्याम सगाई में सिंपल सी बात है, राधा कृष्ण की सगाई है और भ्रमर गीत परंपरा की भंवर गीत ही रचना थी। ठीक है, अगला प्रश्न है देखिए, बसो मेरे नैननी में दो चंद। बहुत सारे लोग जो है इसका आंसर मीराबाई करते हैं, लेकिन इसका जो सही आंसर होगा ये होगा श्री भट्ट। जबकि मीराबाई की जो रचना है देखिए, बसो मेरे नैनन में नंदलाला, उन्होंने इस तरीके से कही थी। और आखिरी प्रश्न हमने मीरा से ही रखा है कि मीरा किस संप्रदाय की भक्तिन कवित्री थी, तो आपको यहाँ पर रखना है याद कि मीरा जो है वो किसी भी संप्रदाय में नहीं थी, वो थी संप्रदाय निरपेक्ष। संप्रदाय निरपेक्ष दूसरे कवि कौन थे ये भी आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लगता है तो प्लीज़ एक बार फिर से वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर कोई भी डाउट है, अगर कोई भी सवाल है तो आप बेझिझक हमसे कह सकते हैं। फिलहाल आज के लिए इतना ही, जल्द मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए।